पस्षिम बंगाल में मम्ता बनर जी खुद पर हमले का आरोप लगा रही है अब सियम पर हमला हुआ है तो सवाल खड़े होना भी लाजमी है सवाल यह है कि जब मम्ता भीड के बीच हैं तो सुरक्षा व्यवस्था का इतना हलका बंदोबस्त कैसे सवाल यह भी कि मम्ता बनर जी के दावे के बीच इन दो चश्मदीदों के बयान से क्या समझा जाए दरसल मम्ता कहती है कि नंदी ग्राम में उन्हें चार-पांच लोगों ने धक्का दे दिया और वह गिर गई उनका पैर सूज गया फिर बुखार के साथ उन्हें सीने में दर्द महसूस हो रहा है वह क्या कह रही है इसे आप दे सुनिए चार-पांच आदवी ने अब दर्द में गारी का इधर में खाड़ा हो के फूर कर रहा था हां चार-पांच अधी में पुरा बंद कर दिया है अब बहुत जाएंगे आभी जारा है और यहां पर रहा हुआ दिधी एक्साय काई जगह कौनसी है अजए दिधी आप रोलिया बजार बरोलिया बजार में और कि ते दोब से फिच्ट अधी आपको पांच चार-पांच रूसके लिए और चार्पांच और पांच चोट किसी की चार्जश साजश है किसी की साजश है किसी की लोकाल पुलिस कोई नहीं था वहीं चश्मदीदों में से एक चितरन्यन दास कहते हैं कि मैं तो मौके पर मौझूद था मुख्यमंत्री अपनी कार में बैठी हुई थी लेकिन कार का दर्वाजा खुला हुआ था एक पोस्टर से टकराकर कार का दर्वाजा बंद हो गया किसी ने ना तो दर्वाजे को चुआ ना ही धक्का दिया हां दर्वाजे के पास कोई भी नहीं था वहीं घटना के वक्त ममता बनर जी के नजदी के मौझूद शात्र सुमन कहते हैं कि ममता बनर जी को देखने के लिए लोग खड़े थे इसी बीच उन्हें गरदन और पैर में चोट लग गई इसी ने धक्का तो नहीं दिया और गारी धीरे धीरे चल रही थी सुरक्षा से जुड़े लोग बताते हैं ममता बनर जी पर हमला करना मुंकिन नहीं है उनके साथ हर वक्त सीम सेक्योरिटी विंग और स्पेशल ब्रांच सेक्योरिटी परसनल होते हैं जब भी ममता बनर जी कहीं दौरा करती हैं तो पहले से ही स्पेशल ब्रांच की तैनाती वहां कर दी जाती है इस वज़े से ऐसा पॉसिबल ही नहीं कोई वहां तक पहुँचकर उन पर हमला करते अब कुछ सवालों पर गौर कर लेते हैं सवाल यह है ममता नंदी ग्राम में समर्थकों के साथ नामांकन करने पहुचे थी फिर भी सुरक्षा में लापरवाही क्यों क्या सियम ममता बनर जी का खुद पर हमले का आरोग वहां की अववस्था नहीं जाहिर करता ममता पर हमले की जिम्मेदारी में क्यों सम्बंधित सुरक्षा इंचार्जों पर कारवाई नहीं की जानी चाहिए क्यों ममता बनर जी इतने कमजोर सुरक्षा घेरे के साथ इतनी बड़ी भीड के बीच थी वहीं भारतिय जंता पार्टी ने कहा है कि ममता बनर जी लोगों की हमदर्दी बटोरने के लिए ड्रामा कर रही है BJP ने मांग की है कि मामले की CBI जाज करानी चाहिए उधर ममता बनर जी पर हमले के मामले को TMC चुनाओ आयोग तक ले जाने की तयारी कर रही है